Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal. तो जैसे कि स्टूडेंट्स हमारी यूपी की जीके की लेक्चर सीरीज चल रही थी और आज उसी सीरीज की कंटिन्यूएशन में हम लोग अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Drainage system of UP. यानी कि हम देखने वाले हैं कि हमारे जो यूपी का अपवाह तंत्र है वो किस तरीके से काम करता है, यानी कि कौन कौन सी मेजर रिवर्स हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं, कितने पार्ट्स में हमने उनको डिवाइड करा गया है, फिर उनकी कौन कौन सी स्पेशल मतलब खास ट्रिब्यूटरीज हैं जिनको हमें ध्यान रखना है, और साथ ही साथ हम उनका देखेंगे मैप पे लोकेशन भी, क्योंकि मैप पे लोकेशन देखने से आपको एक अच्छी चीज़ होगी कि आपको लॉन्ग टाइम तक वो चीज़ें याद रहेंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो सबसे पहले अब हम अगर रिवर्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो रिवर्स क्या होती हैं हमारी? रिवर्स एक तरह से हमारी क्या होती हैं, लाइफ लाइन्स होती हैं। किसके लिए? हमारे पूरे के पूरे एग्रीकल्चर सिस्टम के लिए। जैसे कि जैसे कि स्टूडेंट्स हम लोगों ने देखा था कि जो हमारा बुंदेलखंड वाला रीजन था, जो हमारा सदर्न प्लेटू वाला रीजन था, वहां पे हमें कोई खास रिवर्स देखने को नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो इसी वजह से वहां पे हम कोई खास तरीके की जो खेती है वो नहीं कर पाते, वहां की जो मिट्टी है वो भी उतनी उपजाई नहीं, उपजाऊ नहीं है, ठीक। तो इसीलिए जो हमारी रिवर्स होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं किसी भी स्टेट के, किसी भी कंट्री के एग्रीकल्चर सिस्टम में। और जब वहाँ पे एग्रीकल्चर होगा तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे डेवलपमेंट तो होगा ही होगा। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि आखिर यूपी में ओरिजिन के बेसिस पे हमने अपनी रिवर्स को किस टाइप से डिवाइड किया हुआ है। ओरिजिन का मतलब कि जहां से वो निकलती हैं, जहां से कोई भी रिवर का ओरिजिन होता है, उसका जन्म होता है, उसके बेसिस पे हमने रिवर्स को यूपी में तीन भागों में डिवाइड किया हुआ है। तो सबसे पहले है हमारी हिमालयन रिवर्स, यानी कि जो हमारे हिमालय के पहाड़ों से निकलती हैं वो रिवर्स। सेकंड है हमारी प्लेन रिवर्स, यानी कि जो हमारे मैदानी क्षेत्रों से निकलने वाली नदियां हैं उनको। और तीसरे में हम पढ़ते हैं जो हमारी सदर्न प्लेटू से निकलती हैं। अब देखिए सदर्न प्लेटू से निकलने का मेरा मतलब है रिवर्स का यहाँ का जो निकलेगा वो निकलती हैं स्पेशली मध्य मध्य प्रदेश में जो हमारा प्लेटू है, ठीक है, वहां से रिवर निकलती हैं। लेकिन उनका ढलान इस तरीके का है, वहाँ की ज्योग्राफी इस तरीके की है कि कुछ रिवर्स वहां से यूपी में एंटर होती हैं, ठीक है। तो उन रिवर्स को भी हम पढ़ेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे आपके लिए नाम लिखे हुए हैं, तो एक बार मैं साइड हो जाती हूँ, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको आसानी रहेगी कि हिमालयन रिवर्स, जो हमारी प्लेन रिवर्स है और जो हमारी सदर्न रिवर्स है वो कौन कौन सी हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब देखिए एक बार हम इनके नाम देख लेते हैं। तो हिमालयन रिवर्स जो मेनली हमें देखनी है, सबसे पहली सबसे important Ganga, then Yamuna, Kali, Ramganga, Gandak, Saryu, Rohini और Rapti, ठीक है। ये कुछ रिवर्स हैं जो कि हमें देखनी है हिमालयन रिवर्स। फिर अगर हम प्लेन रिवर्स की तरफ आते हैं तो गोमती और वरुणा हमारी सबसे इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। इसके अलावा आप इन तीन रिवर्स का नाम याद रख सकते हैं, साई, ईसन और पांडु, ठीक, इसके बाद चलते हैं हम सदर्न प्लेटू की रिवर्स की तरफ। तो सदर्न प्लेटू में हमारी जैसे कि हैं सोन, केन, बेतवा, रिहान, टोन्स, चंबल, कन्हर और सिंध, ये कुछ रिवर्स हैं जो कि हमें सदर्न प्लेटू के बारे में पढ़नी है। तो अब एक एक करके हम इन रिवर्स को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और साथ ही साथ हम इनकी मैप पे लोकेशन भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम जिन रिवर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं वो होंगी स्टूडेंट्स हमारी हिमालयन रिवर्स, यानी कि हिमालय से जो निकलने वाली रिवर्स है उनके बारे में हम अपनी स्टडी शुरू करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, एक बार हम पहले इन रिवर्स को मैप पे देख लेते हैं, ठीक है। तो आप इनका कोर्स देख पा रहे हैं, मैंने वैसे कोशिश करी है कि हर रिवर को एक अलग कलर से बनाने की, ताकि आपको इनमें डिफरेंसेस समझ में आए। तो देखो, सबसे लॉन्गेस्ट रिवर जो आपको ब्लू कलर की लाइन से दिखाई दे रही है, जो आपको ब्लू कलर की लाइन से दिखाई दे रही है, ये है हमारी गंगा रिवर। इसके बाद जो इसी के साथ साथ इसके बिल्कुल मैं कहूँ राइट हैंड साइड पे जो आपको रिवर दिखाई दे रही है वो है हमारी यमुना रिवर, ठीक है। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड से मैं बात करूँ तो गंगा रिवर है, सॉरी Ramganga है, ठीक है, Sharda है, करनाली है, करनाली का एक नाम घाघरा भी होता है और उसी को आगे जाके Saryu बोलते हैं। फिर है हमारी Rapti और Gandak. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स है। मेनली स्टूडेंट्स जो हिमालयन रिवर्स है ना, वो कहीं ना कहीं सारी रिवर्स किसी ना किसी तरीके से जाके गंगा में मिल जाती हैं। तो एक तरह से ये इसकी ट्रिब्यूटरीज भी है और यही है हमारी सारी हिमालयन रिवर्स भी हैं। सारी रिवर्स नहीं मिलती लेकिन मोस्टली रिवर्स हमारी मिल जाती हैं। तो अब एक एक करके हम स्टार्ट करेंगे गंगा रिवर के बारे में पढ़ना कि कहाँ से इसका उद्गम होता है, कहाँ से इसका ओरिजिनेट होता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से फिर ये हमारे यूपी में एंटर करती है। अब देखो क्वेश्चन आपसे किस तरीके से पूछे जाते हैं कि गंगा के बारे में ये पूछ लेगा कि वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से हमारे यूपी में एंटर होती है। तो जैसे कि मैंने आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में सबसे पहले वीडियो में भी बताया था कि जो हमारी गंगा रिवर है वो बिजनौर से एंटर होती है, बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से हमारे एंटर होती है और लगभग हमारे यहाँ ये सत्ताईस डिस्ट्रिक्ट को क्रॉस करते हुए, सत्ताईस डिस्ट्रिक्ट से पास होते हुए ये फिर बिहार में चली जाती है। तो अब आपको सत्ताईस डिस्ट्रिक्ट के नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि ये हमारी यूपी की लॉन्गेस्ट रिवर बन जाती है और ना केवल यूपी की बल्कि हमारी नॉर्थ इंडिया की, मैं कहूँ इंडिया की भी लॉन्गेस्ट रिवर है, ठीक है, जिसकी की लेंथ है टोटल पच्चीस सौ पच्चीस। पच्चीस सौ पच्चीस में किसकी बात कर रही हूँ, इंडिया में जो उसकी लेंथ फ्लो होती है, ठीक है। तो आइए अब हम शुरू करते हैं गंगा रिवर के बारे में कुछ फैक्ट्स जो आपको एज इट इज लर्न करने होंगे, जहां से आपके बिल्कुल as it is question exam में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले तो इसका ओरिजिनेशन पॉइंट पूछा जाता है, यानी कि वो स्थान पूछा जाता है कि जहां से ये ओरिजिनेट होती हैं, जहां से ये निकलती हैं। तो ध्यान रखिएगा जो गंगा रिवर है हमारी गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है ये, और कहाँ पर है गंगोत्री ग्लेशियर, ये है हमारा गौमुख के पास। और ये मैं कह सकती हूँ कि केदारनाथ के पास जो आपकी पैरेलल रेंज है वहां पे गोमुख आपका ये पड़ता है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया ऑलरेडी कि हमारे यूपी की लॉन्गेस्ट रिवर है और साथ ही साथ हमारे इंडिया के भी ये लॉन्गेस्ट रिवर है, ठीक। अब कहाँ से एंटर करती है, तो ध्यान रखिएगा बिजनौर डिस्ट्रिक्ट। अभी मैं आपको मैप पे आपको दिखाया था, तो बिल्कुल यहाँ से टॉप मोस्ट बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से ये हमारे यूपी में एंटर करती है और इसी के साथ ही साथ आपकी Ramganga भी, ठीक है। अभी मैं आपको मैप पे दोबारा से लेके जाऊंगी, वहां पे आपको देखिएगा कि जो Ramganga है वो भी बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से एंटर करती है, इसके पैरेलल चलते चलते वो कन्नौज में जाके इससे मिल जाती है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। अब इसके ट्रिब्यूटरीज के नाम हम याद रखेंगे नॉर्थ साइड से। नॉर्थ साइड से मेरा मतलब है कि अगर मैं बात करती हूँ कि ये गंगा रिवर है तो ऊपर से जितनी भी नदियां हमसे मिलेंगी, इस गंगा से मिलेंगी, वो सारी नॉर्थ साइड की होंगी, और जितनी भी नीचे की साइड से मिलेंगी वो सारी साउथ साइड से होंगी। या फिर इसी क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ लिया जाता है, साउथ साइड से जो मिलेंगी वो लेफ्ट की होंगी। क्यों? देखो अब डिपेंड करता है कि रिवर जो है वो फ्लो किस तरफ करती है। अगर मैं कहती हूँ कि रिवर इस तरीके से इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, ठीक है, तो इधर क्या होगी इसकी लेफ्ट हैंड साइड और इधर क्या होगी इसकी राइट हैंड साइड। यानी कि जो लेफ्ट हैंड साइड से हमारी मिल रही है वो कौन सी है, हमारी नॉर्थ साइड की नदियां हैं, और जो राइट हैंड साइड से मिल रही हैं वो कौन सी हमारी साउथ साइड की नदियां हैं। तो ये बात इस बात पे डिपेंड करेगी कि जो रिवर है वो किस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारा उस चीज पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो नॉर्थ से हमारी कौन कौन सी रिवर मिलती हैं, ये है हमारी Ramganga, गोमती, घाघरा, Rapti, कोसी, Gandak, ठीक है। लेकिन अब इसमें से कुछ रिवर ऐसी है जो हिमालयन है और कुछ रिवर ऐसी हैं जो कि हमारी प्लेन रिवर है, यानी कि जो हमारे मैदानी क्षेत्रों से निकलती हैं। तो यहाँ पे अभी हम केवल किन की बात करेंगे, हिमालयन रिवर्स की बात करेंगे। अब अगर मैं साउथ से बात करूं तो साउथ से कौन कौन सी मिलती है आके, इसमें मिलती है Yamuna river, Son river, Tons river, ठीक है। साथ ही साथ एक चीज इसके बारे में जो आपको याद रखनी है कि गंगा रिवर के ऊपर ही हमारा national waterway, national waterway one बना हुआ है, जिसको हम गंगा भागीरथी हुगली के नाम से भी जानते हैं। और ध्यान रखिएगा ये हमारी इंडिया का लॉन्गेस्ट वाटरवे है, जिसको एन डब्ल्यू वन के नाम से जाना जाता है, यानी कि नेशनल वाटरवे वन के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि नेशनल वाटरवे एक तो कौन सा सबसे बड़ा है, तो नेशनल वाटरवे वन, और कौन सी रिवर के बना के ऊपर बना हुआ है, तो ये हमारा बना हुआ है गंगा रिवर के ऊपर। अब गंगा को ही एक नाम से भागीरथी जानते हैं, क्योंकि जहां से इसका उद्गम होता है, यानी कि जब ये गंगोत्री ग्लेशियर गोमुख से निकलती है तब इसको भागीरथी के नाम से जानते हैं। अब देखो स्टूडेंट्स, मैंने आपको केवल गंगा के बारे में वो चीजें बताई हैं जो आपको यूपी स्टेट के लिए जरूरी हैं, लेकिन अगर आप गंगा रिवर के बारे में शुरू से लेके एंड तक पढ़ना चाहते हो, मतलब ये कौन कौन से स्टेट से होते हुए जाती है, कहाँ तक जाती है और रास्ते में किन किन रिवर से मिलती है, क्या क्या वहाँ पे खास बातें हैं, अगर वो आप उन सब चीज़ों को पढ़ना चाहते हो, यानी कि पूरे गंगा के ड्रेनेज सिस्टम को पढ़ना चाहते हो, तो आप आई बटन पर क्लिक करके मेरी उस वीडियो को भी आराम से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बात है, हमें कुछ याद रखनी है अपनी गंगा रिवर के बारे में। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारी ट्रिब्यूटरी है गंगा की वो है यमुना रिवर, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। ध्यान रखिएगा ये हमारी गंगा की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, यानी कि सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी जो कि गंगा में आके मिलती है वो है यमुना। अब बात आती है कि ये कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा ये निकलती है यमुनोत्री ग्लेशियर से, और यमुनोत्री ग्लेशियर कहाँ पर है, ये है हमारे बंदरपूंछ के पास। गंगा रिवर, गंगोत्री ग्लेशियर और गोमुख, ठीक है, यमुना रिवर, यमुनोत्री ग्लेशियर और बंदरपूंछ, ये दो चीजें आपको याद रखनी है। अब अगर मैं बात करूं कि यूपी में कहां से एंटर होती है, तो यूपी में एक जगह है फैजाबाद, जो कि कहां पड़ती है, सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, वहां से ये हमारी यूपी में एंटर होती है। और ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है। अब ध्यान रखिएगा ये गंगा और सरस्वती के साथ मिलती है प्रयागराज में, जिसको हम त्रिवेणी भी बोलते हैं। और कहाँ पड़ती है ये जगह? प्रयागराज में, जिसका पहले नाम इलाहाबाद भी था। तो कुछ स्टूडेंट्स को शायद इलाहाबाद पता हो तो ध्यान रखिएगा इलाहाबाद का ही नाम चेंज करके प्रयागराज बोल दिया गया है और इसको हम त्रिवेणी संगम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये चीजें हमें याद रखनी है। और एक चीज और कि बारह साल में यहाँ पे महाकुंभ लगता है, हर बारह साल के बाद यहाँ पे महाकुंभ पड़ता है। ठीक, तो बहुत बड़ा मेला, बहुत बड़ा मेला यहाँ पे आयोजित किया जाता है। ये चीजें हमें याद रखनी है यमुना के बारे में। अब ऐसे ही अगर आप यमुना के बारे में और चीजें पढ़ना चाहते हैं और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके मेरी उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी तक हमने अपनी दो रिवर्स के बारे में कंप्लीट कर लिया, केवल यूपी यूपी के बारे में कि गंगा हमारी कहाँ से कहाँ तक फ्लो कर रही है, और हमने देखा यमुना रिवर के बारे में। अब जो हमें थर्ड रिवर पढ़नी है, जो कि हमारी एक और ट्रिब्यूटरी है गंगा की ही, जिसके बारे में पढ़ना है, वो है हमारी Ramganga. ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स कि Ramganga भी बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से ही यूपी में एंटर करती है। ये दोनों रिवर पैरेलली चलती हैं काफी टाइम तक और उसके बाद ही कन्नौज में आके एक दूसरे से मिल जाती हैं। ठीक है, कन्नौज में आके एक दूसरे से मिल जाती हैं, ये चीज आप याद रखेंगे। अब हम जानते हैं कि जो हमारा कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है वो किसके लिए फेमस है स्टूडेंट्स? वर्ल्ड क्लास परफ्यूम के लिए ये हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है बहुत फेमस है, क्योंकि यहाँ पे दुनिया के सबसे महंगे सबसे महंगे जो परफ्यूम्स है वो बनाए जाते हैं, जो कि हैंडमेड होते हैं और एकदम नेचुरल, बिल्कुल केमिकल फ्री होते हैं। तो उसके बारे में इसीलिए हमारा जो कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है ये बहुत फेमस है। इसके बाद अब देखो, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको मैप में कुछ चीजें समझाना चाहती हूँ, यहीं पे ध्यान से समझेंगे। देखो, एक आप देख रहे हो कि यहाँ से एक Sharda रिवर आ रही है, ठीक है, और एक रिवर यहाँ से और आ रही है, जो कि देखो ये जो हमारी Sharda रिवर है ये निकलती तो उत्तराखंड से है, इसके बाद एक छोटा सा पार्ट इसका नेपाल में बहता हुआ ये फिर यूपी में एंटर कर जाता है। लेकिन इसी के साथ ही साथ आप देख रहे हो कि करनाली रिवर है, ठीक है। अब देखो करनाली रिवर को ही हम घाघरा के नाम से भी जानते हैं, लेकिन कैसे, देखो करनाली क्या हो, करनाली रिवर हम इसको कब बोलते हैं, जब ये छोटी छोटी पहाड़ियों पर बहती है तब तो हम इसको करनाली बोलते हैं, लेकिन जब ये यूपी के मैदानी क्षेत्र में एंटर कर जाती है स्टूडेंट्स तो हम इसको घाघरा रिवर बोलते हैं। और जब ये घाघरा रिवर और Sharda रिवर मिलती है तो ध्यान रखिएगा यही मिलकर निर्माण करती हैं Saryu रिवर का, यही मिलकर निर्माण करती हैं Saryu रिवर का। और यहीं से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है कि जो हमारे अयोध्या है, ठीक है, जो हमारा अयोध्या है वो कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है, तो ध्यान रखिएगा अयोध्या जो है वो हमारी Saryu नदी के किनारे पर स्थित है। ये क्वेश्चन मेनली आपसे पूछा जाता है। तो इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि कौन से रिवर के किनारे कौन कौन से जो हमारी सिटीज है, इंपॉर्टेंट सिटीज, वो सिचुएटेड है। जैसे कि अगर मैं Rapti रिवर की बात करूं तो Rapti रिवर किस से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो यही कि जो हमारा गोरखपुर है, ठीक है, गोरखपुर है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित सिचुएटेड है। तो कई बार हम गलती ये करते हैं कि हमें लगता है कि गोरखपुर जो होगा Saryu वगैरह के किनारे होगा, लेकिन नहीं, जो हमारा गोरखपुर है वो Rapti नदी के किनारे पर स्थित है। और साथ ही साथ उसे सौरो ऑफ गोरखपुर भी बोला जाता है, क्योंकि उसी की वजह से हर साल गोरखपुर में हमें बाढ़ देखने को मिलती है। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं। चलिए आई थिंक ये वाला जो पार्ट है थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको समझ में आएगा, एक बार रिपीट कर देती हूँ फटाफट आपके लिए कि एक हमारी Sharda रिवर है जो कि उत्तराखंड से निकलती है, नेपाल में कुछ पार्ट बहता है, फिर ये हमारी कहाँ एंटर करती है, यूपी में एंटर करती है। इसके बाद एक रिवर है करनाली। करनाली जब ये पहाड़ों पे बहती है तो हम इसको करनाली बोलते हैं, लेकिन जैसे ये मैदानी क्षेत्र में एंटर करती है हम इसको घाघरा बोलते हैं। और जहाँ पे ये घाघरा और Sharda रिवर मिल जाती है उसी को हम बोलते हैं, उसी के ए, मिलने से जो मिल रिवर बनती है वो है हमारी Saryu रिवर। चलिए अब एक एक करके इनके बारे में जो फैक्चुअल चीजें हैं उनको देखते हैं। तो अब देखिए स्टूडेंट, जैसे कि हम Rapti रिवर के बारे में देख चुके थे, Rapti रिवर भी फिर से हमारी कहाँ से ओरिजिनेट होती है, नेपाल से ओरिजिनेट होती है, यूपी में एंटर करती है और ये हमारी लगभग देवरिया डिस्ट्रिक्ट के आसपास ये हमारी Saryu नदी से मिल जाती है। इसके बाद जो हमारी यूपी की अगर मैं हिमालयन रिवर्स की बात करूं तो जो हमारी सबसे इंपॉर्टेंट रिवर रह जाती है वो है हमारी Gandak रिवर। Gandak रिवर फिर से ही हमारी नेपाल से ओरिजिनेट होती है और महाराजगंज और कुशीनगर के साथ, ठीक है, उन डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस करते हुए बॉर्डर बनाते हुए स्पेशली क्या करती है, बॉर्डर बनाने का काम करती है नेपाल, यूपी और बिहार के बीच में, ठीक। और ये जो Gandak रिवर है आगे जाके यानी कि बिहार में जाके ये फिर से हमारी क्या करती है, ये हमारी गंगा से मिल जाती है, ठीक है। तो इसी तरीके से ना ये जो हमारी गंगा रिवर है ये और छोटी छोटी सहायक नदियों के साथ मिलते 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 इतनी बड़ी हो जाती है कि इसका जो पूरा Drainage सिस्टम है वो हमें, हम कहें तो उत्तराखंड से लेके हमें वेस्ट बंगाल तक देखने को मिलता है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लोगों ने अपना कवर किया यूपी का हिमालयन रिवर्स का पार्ट, यानी कि उन नदियों को हमने देख लिया कि जो हमारी नदियां हिमालयन यानी कि जो हिमालय की पहाड़ियों से पहाड़ों से निकलती हैं और किस तरीके से यूपी में एंटर करती हैं और यूपी को क्रॉस करते हुए दूसरे स्टेट में चली जाती हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स की लेक्चर आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। प्लस इस क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में इस वीडियो के, जहां पे हम लोग मैदानी क्षेत्रों के रिवर्स को कंप्लीट करेंगे और अपने सदर्न प्लेटू के रिवर्स को कंप्लीट करेंगे। तब तक पढ़ते रहिए and all the very best.